Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए, ईश्वर करे आपकी लाइफ खुशियों से भर जाए। तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर, अ, third party और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है। ओके, तो चलिए देखते हैं फिलहाल third party और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप कैसा है। अगर आपके रिश्ते में third party situation है और आपको लगता है कि third party की वजह से आपका रिश्ता टूटा है, तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है third party और पार्टनर के बीच में। लेकिन साथ साथ हम आपके बारे में भी कार्ड्स निकालेंगे कि आप क्या फील करते हैं अपने पार्टनर को लेके। डियर, third party और पार्टनर के बीच में यहाँ पर जो सिचुएशन दिखाई दे रही है, यहाँ पर जो हालात दिखाई दे रहे हैं, जगलिंग वाले हालात हैं। पूरी तरह से दिख रहा है कि पार्टनर, अ, बहुत ज्यादा यहाँ पर जगल कर रहे हैं कुछ चीजों को लेकर, शायद कुछ चीजें बैलेंस करना चाहते हैं, शायद कुछ चीजों को लेकर उनका फोकस बहुत ज्यादा हो रहा है। देखेंगे किस चीज पर ये जगल कर रहे हैं, आखिरकार आपके पार्टनर चाहते क्या हैं। ठीक है, कुछ चीजों का वेट भी कर रहे हैं, कुछ चीजों को लेकर बहुत सोच विचार भी कर रहे हैं आपके पार्टनर। डियर, यहाँ पर टू नंबर जो है कुछ खास हो सकता है आपके लिए। टू टू की एनर्जी निकल रही है, the moon की एनर्जी है, आप देख सकते हैं the moon की एनर्जी है। और डियर, यहाँ पर third party रिलेशनशिप जो है, यहाँ पर एफर्ट्स लगाए गए हैं। ठीक है, तो दिखाई पड़ रहा है कि एफर्ट्स लगाए गए हैं बहुत सारी चीजों को, लेकिन डियर third party और पार्टनर के बीच में यहाँ पर कार्मिक रिलेशनशिप है। एक ऐसा कार्मिक रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है जो बहुत ज्यादा आपके पार्टनर को शायद इस third party की तरफ एक अट्रैक्शन है या फिर ऐसा कोई रिलेशनशिप है, इमोशनली आपके पार्टनर यहाँ पर बहुत ज्यादा इन्वॉल्व मुझे दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ प्लानिंग की गई है पूरी तरह से, ऐसे ही रिश्ता नहीं हुआ है, यहाँ पर प्लान करके चीजों को खराब किया गया है। तो प्लानिंग दिखाई दे रही है आपके पार्टनर की। और डियर, आपके पार्टनर की जो एक ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि अब ये आपके पार्टनर जो है फोर ऑफ कप्स की एनर्जी में है, आप देख सकते हैं। बहुत ज्यादा चीजों को लेकर बहुत ज्यादा कुछ चीजें उनको समझ नहीं आ रही है, हालात पूरी तरह से, अ, बिखरते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ये third party अगर फैमिली है तो फैमिली की वजह से बहुत ज्यादा, अ, माइंड गेम खेले गए, बहुत ज्यादा ब्लॉकेजेस खड़े करे गए, वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है।
देखते हैं यहाँ पर आपके साथ में जस्टिस होगा, न्याय के देवता ने यहाँ पर बताया है, तो जस्टिस मुझे दिखाई दे रहा है कि जस्टिस तो आपको मिलने वाला है, ठीक है। जस्टिस मिलेगा, जो भी धोखा हुआ है, जो भी चीटिंग हुई है, आपको न्याय जरूर मिलेगा, जस्टिस आपके साथ में होने वाला है। बॉटम की एनर्जी को अगर हम देखें डियर, तो third party और पार्टनर के बीच में फोर ऑफ सोर्ड्स वाली सिचुएशन है। ऐसी सिचुएशन जिसको देखकर शायद, अ, एक तरह से है ना ईगो भी हर्ट हो रहा है, किसी का ईगो पे भी बात आ रही है, बर्डन बहुत हो रहा है, ये वाली एनर्जी यहाँ पर नजर आ रही है, ठीक है। तो ये third party हो सकती है या फिर आपके पार्टनर हो सकते हैं जिसके ईगो पर बात बन रही है। ओके, तो चलिए देखते हैं, साइन आपको मैं बता देती हूँ। डियर यहाँ पर जोडियक साइन की बात करें तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी हैवी दिखाई दे रही है, साथ साथ जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी दिखाई दे रहा है, ठीक है। एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी है। चलिए बात करी जाए डियर तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर जो हैं वो एक कंफ्यूजन वाली एनर्जी में, क्योंकि हमारे पास में टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। टू ऑफ पेंटिकल्स जो कार्ड्स है वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता हुआ कार्ड दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर कुछ चीजों को लेकर जगल कर रहे हैं। टू ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी है। ये दोनों ही कार्ड्स इतना ज्यादा प्रॉब्लम खड़ी कर रहे हैं, इतना ज्यादा सिचुएशन खराब कर रहे हैं कि हालात पूरी तरह से बिखरे हुए, हालात पूरी तरह से टूटे हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ तो आपके पार्टनर जगल कर रहे हैं, एक तरफ आपके पार्टनर जो है कंफ्यूज है कुछ चीजों को लेकर। यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है खुद को समझ, अ, पा नहीं रहे हैं, कुछ उनको समझ नहीं आ रहा है और डियर आपको समझने की कोशिश में काफी चीजें वो गवा चुके हैं। तो यहाँ पर दिख रहा है कि उस इंसान की एनर्जी ऐसी हो रही है, कंफ्यूजन वाली हो रही है। और डियर आपका जो एक यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आपके बारे में कुछ चीजों को लेकर फोकस कर रहे हैं, कुछ चीजों को लेकर बहुत ज्यादा सोच रहे हैं और डियर आपसे बात नहीं हो पाई है। और यहाँ पर दिख रहा है कि third party के साथ में जो उन्होंने एक रिश्ता जोड़ा था, जो third party की तरफ उन्होंने अपना एक, अ, गलत कदम जो उठाया है, यहाँ पर बर्डन ले रहे हैं किसी बात को लेकर। तो कोई बात इनको बहुत ज्यादा बर्डन कर रही है, बहुत ज्यादा मूड स्विंग हो रहे हैं आपके पार्टनर के, बहुत ज्यादा परेशान हो रहे हैं। और डियर कार्मिक रिलेशनशिप है third party के साथ में, डर और पछतावे की आग यहाँ पर दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर और प्लानिंग कर रहे हैं रिश्ते के लिए, कुछ प्लानिंग्स करते हुए दिख रहे हैं, कुछ एफर्ट्स डालना चाहते हैं, कुछ चीजों को लेकर फोकस कर रहे हैं। और डियर यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है कि अब उनको किसी बात का बहुत ज्यादा, अ, जैसे आइसोलेशन वाली सिचुएशन खड़ी हो गई है, यहाँ पर ईगो हर्ट हुआ है, तो आपके पार्टनर का दिल यहाँ पर बहुत बुरी तरह से दिखाई दे रहा है कि उनको तकलीफ हो रही है कुछ बात को लेकर। शायद आप जो है यहाँ पर आपके नेचर को देखकर आपके जो रिलेशन दिखाई दे रहे हैं वो बहुत ज्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम वाले मुझे दिख रहे हैं।
देखो, third party के साथ का जो भी रिश्ता था, third party के साथ का जो भी रिलेशनशिप है, third party जैसी भी है, तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये अब third party के साथ में जो इनका रिश्ता है, third party के साथ में जो इनका लाइफ है, इनकी जो चीजें हो रही है, बहुत ज्यादा third party के साथ में गहराई से इनकी जो प्रॉब्लम थी, जो इनके रिलेशन थे, वो सब कुछ कहीं ना कहीं डाउट में आ गया है। हो सकता है आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा डाउट हो रहा है third party पर। ऐसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि third party का कोई तो पर्दाफाश यहाँ पर हुआ है आपके पार्टनर का। और डियर, ये समझ लीजिए कि जो भी पर्दाफाश हुआ है, जो भी प्रॉब्लम यहाँ पर निकली है, इस दौरान यहाँ पर किसी तरह का कोई सीक्रेट, किसी तरह का कोई राज जो है वो खुला है। अब ऐसा दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर की असलियत सामने आ रही है। आपके पार्टनर का जो रिलेशनशिप है वो third party के साथ ओपनली क्या था क्या नहीं है, वो सारी सिचुएशन का यहाँ पर खुलासा होता हुआ दिख रहा है। और आज उनका जो एक सच है, आज उनकी लाइफ में जो third party की पूरी कहानी है वो कहीं ना कहीं एक ऐसा मोड़ ले चुकी है कि ब्रेकअप सिचुएशन यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर और third party की जो लाइफ है उसकी वजह से शायद आपका प्रॉपर्टी लॉस बहुत हुआ है। हो सकता है आपके पार्टनर ने इस third party की बातों में आकर अपने प्रॉपर्टी को लेकर या फिर अपनी प्रॉपर्टी के लिए, मतलब आपके पार्टनर की प्रॉपर्टी जो थी उसके लिए इस third party ने किसी तरह का प्रेशर डाला है, या फिर ये third party नहीं चाहती है कि आप आपके पार्टनर की जिंदगी में इन्वॉल्व रहें, या फिर ये third party कोई फैमिली हो सकती है, कोई चाचा, कोई रिलेशनशिप इनका हो सकता है, घर फैमिली मेंबर्स की तरफ से हो सकता है, जो रिश्ते नहीं बनना देना चाहते, क्योंकि हो सकता है कि उन लोगों को आपके साथ में बहुत सारे ट्रस्ट इशू है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, वो लोग आपको एक्सेप्ट नहीं करे हैं और ये चीजें यहाँ पर दिखाई दे रही है। और डियर, ऐसा दिख रहा है कि खुद को आपके पार्टनर जानते हैं कि आपका उनका जो रिलेशनशिप है वो एक ट्रूथ है, और उसके साथ में यहाँ पर आपके पार्टनर ये भी जानते हैं कि इस रिलेशनशिप में यहाँ पर बर्डन है, इस रिलेशनशिप में उनके ईगो को हर्ट करा है, बहुत ज्यादा आइसोलेशन वाली हालत रही है, लेकिन धोखे में रह रहे हैं आपके पार्टनर, धोखे में ही कहीं ना कहीं चीजों को समझ रहे हैं, जो सच्चाई है वो उनको समझ नहीं आ रही है। और डियर, ये दिख रहा है कि third party के लिए उन्होंने जो भी कुछ किया है, जो भी एफर्ट लगाया है, अब यहाँ पर उनको उसके बदले में एक ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़ गया है, एक ऐसे हालात का सामना करना पड़ गया है जहाँ पर झूठ का सहारा ले रहे हैं। तो झूठ जो है, जो गलतियाँ आपके पार्टनर ने कर दी है, जो झूठ पे झूठ बोले गए, third party के साथ मिलकर जो प्लानिंग करी गई, जो सिचुएशन क्रिएट करी गई, आपको तो खबर तक नहीं है कि आखिरकार दोनों के सिचुएशन कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई है। यहाँ पर आ, कोई बिजनेस को लेकर डील हुई थी, कोई बिजनेस प्रॉपर्टी को लेकर डील हुई है, और यह दिखाई दे रहा है कि बड़ी प्लानिंग करी गई थी ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर third party के रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा अभी टायर्ड फील कर रहे हैं, बहुत ज्यादा थका हुआ फील कर रहे हैं और इनको किसी बात को लेकर डाउट है, किसी बात को लेकर ये पार्टनर बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, किसी बात को लेकर यहाँ पर चीटिंग या धोखा आपके पार्टनर को मिला है। क्यों दिखाई दे रहा है ये कार्ड? क्योंकि यहाँ पर दिख रहा है जस्टिस, एक ऐसा न्याय यहाँ पर होने वाला है। ईश्वरीय शक्ति जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर जस्टिस करना चाहती है। जो माइंड गेम खेले गए हैं, जो दिमाग लगाया गया है, जो भी यहाँ पर फैमिली मेंबर्स शामिल थे, इन फैमिली मेंबर्स की लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आने वाली है, बहुत ज्यादा स्ट्रगल आने वाला है। ऐसा लग रहा है कि इस फैमिली मेंबर्स की जो कर्मा है वो इतने ज्यादा बढ़ जाएंगे कर्मा, जैसे कि कहते हैं ना किसी की लाइफ में भूचाल आने वाला है। तो यहाँ पर दिख रहा है कि third party जो भी है उसके लाइफ में कुछ ऐसे कर्मा उनको फेस करने पड़ेंगे जहां पर हम कह सकते हैं एक दूसरे को खोना, या तो किसी के साथ में कोई बहुत बुरी सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी या फिर सडनली ऐसी लाइफ सामने निकल के आएगी कि जिसके दौरान पार्टनर को बहुत कुछ सहना पड़ेगा और third party को भी अपने फैमिली मेंबर्स को गिरते हुए, टूटते हुए, बिखरते हुए देखना पड़ेगा, क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी यहाँ पर निकल रहा है। कर्मा का कार्ड है, कर्मा जो है एक नियति है, कर्मा जो है वो कहीं ना कहीं निकल के आता ही है। तो यहाँ पर आपके लाइफ में जस्टिस दिखाई दे रहा है, आपको न्याय मिलने वाला है। और डियर third party और आपके पार्टनर जो भी रिलेशनशिप आपसे छुप छुप कर कहीं ना कहीं कंटिन्यू कर रहे थे, या फिर आपके पीठ पीछे इस third party ने आपके रिश्ते में बहुत सारे ब्लॉकेजेस लाई है, बहुत सारी कहीं ना कहीं चालें चली है, साजिश करी है। अब डियर इन दोनों के बीच में जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है वहां पर third party का बिहेवियर बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा दिखाई दे रहा है। third party अपनी निजी जिंदगी को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रही है, बहुत ज्यादा उसको एंजाइटी हो रही है, प्रॉब्लम्स हो रही है, क्योंकि जो बर्डन आपके पार्टनर यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर का ईगो बहुत ज्यादा बढ़ गया है, आपके पार्टनर बहुत ज्यादा ईगोस्टिक दिखाई दे रहे हैं डियर। आपके पार्टनर किसी बात को लेकर बर्डन फील कर रहे हैं क्योंकि शायद third party के कारण इनकी लाइफ जो है थोड़ा सा डिस्टर्ब हुई है। third party के कारण इनको कुछ बहुत बड़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा है, कुछ हालात ऐसे हुए हैं जिसके दौरान आपके पार्टनर को अभी अगर बात करी जाए तो डियर ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर के साथ में third party का जो रिश्ता था वहां पर चीटिंग हुआ है, वहां पर बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ है, पैसों को लेकर कुछ हेराफेरी हुई है, पैसों को लेकर बहुत बड़ा इश्यू आया है third party और पार्टनर के बीच में। third party आखिरकार यहाँ पर त्रस्त हो चुकी है क्योंकि आपके पार्टनर के साथ में उसने पेंटिकल्स यहाँ पर बहुत सारे देखे हैं। देखिए टू ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स है और थ्री ऑफ पेंटिकल्स है, एट ऑफ पेंटिकल्स है। तो सारे ही पेंटिकल्स हैं और यहाँ पर प्रपोजल ऐसा दिखाई दे रहा है कि third party चाहती थी कि आपके पार्टनर इसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर ले और डियर आपके पार्टनर के एक्सेप्ट करने से, आपके पार्टनर का इस third party के साथ में रिलेशन बनाने से डियर ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे पेंटिकल्स जो हैं उसके हाथों में लग जाएँगे। मतलब उसने सोचा था कि कहीं ना कहीं वो प्रॉपर्टी, बिजनेस, कैरियर सब पर अपना फोकस बना लेगी, लेकिन यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि third party के जो इरादे थे वो पूरी तरह से नेगेटिव थे। third party के जो दिमाग में खिचड़ी पक रही थी एक तरह से, वो ऐसी थी कि डियर आपके पार्टनर को भी वो कहीं ना कहीं चीट कर रही थी और आपकी लाइफ को भी कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय कर रही थी ये third party. तो जो भी third party ने आपके रिलेशनशिप में किया है, जो भी third party ने आपकी जिंदगी में किया है, उसकी वजह से बड़ा हंगामा यहाँ पर दिख रहा है third party और पार्टनर के लाइफ में। डियर इस third party ने आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस में लिया है। ये तो आप समझ सकते हैं कि third party के साथ में आपके पार्टनर का जो भी रिलेशनशिप है, इस third party का इन्फ्लुएंस बहुत ज्यादा रहा है, बहुत ज्यादा कंट्रोल रहा है। और डियर इस इन्फ्लुएंस के कारण इस भरोसे को तोड़कर ये third party धोखे की अपनी एक नींव बना रही थी और डियर उस धोखे की नींव पर ये अपना कहीं ना कहीं घरौंदा बनाना चाहा था। तो यहाँ पर दिख रहा है कि जो भी चीटिंग, जो भी धोखा यहाँ पर किया जा रहा था, उस धोखे से पर्दा हट रहा है, उस धोखे से कहीं ना कहीं चीजें बाहर आ रही है। और डियर आपके पार्टनर की आंखों पे जो कंफ्यूजन वाला पट्टा बंधा था वो भी कहीं ना कहीं हटता हुआ दिख रहा है। देखिए जिसने आपका भरोसा तोड़ा है, आपको धोखा दिया है, उसको सजा तो भुगतनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कर्मा का कार्ड है और ये कर्मा का कार्ड बहुत कुछ बता रहा है कि इस third party के कारण जो आपने रो रो के अपना लाइफ, अपना कैरियर सब कुछ खराब किया है, चाहे ये third party फैमिली मेंबर्स ही क्यों ना रहे हों, तो डियर आगे का समय बता रहा है कि इस third party को, चाहे ये third party रोमांटिक पार्टनर है, चाहे ये third party फैमिली मेंबर्स है, इनके बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। इनके लाइफ में ऐसा यूटर्न आएगा, ऐसे हालात खड़े हो जाएंगे जहां पर ब्लॉकेजेस ही ब्लॉकेजेस आ जाएंगे। जो माइंड गेम खेले गए हैं, जो साजिशें रची गई है, वो साजिशों का पर्दाफाश हो जाएगा। और डियर जैसी करनी वैसी भरनी, क्योंकि third party के रिलेशन में हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स देख रहे हैं और डियर third party अपने आप ही ऐसे सिचुएशन में आती हुई दिख रही है जहां पर बहुत सारे प्रॉब्लम्स हम देख रहे हैं, बहुत सारे, है ना। third party ने तो डियर किसी तरह की हदें पार कर दी है, बहुत ज्यादा नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन खड़ा करा दिया आपके और आपके पार्टनर के बीच में, और डियर गलत हरकतें यहाँ पर नजर आ रही है, ठीक है।
third party की वजह से रिलेशनशिप तबाह हुआ है, third party की वजह से एक दूसरे की जो इंटेंशन थी वो पता चली है। और डियर ये भी दिख रहा है कि अब बर्दाश्त की हद जो है वो कहीं ना कहीं पार हो चुकी है। अब आपके पार्टनर बहुत कुछ बदलना चाहते हैं, लाइफ में आए हुए, अ, टावर मोमेंट को हटाना चाहते हैं, लाइफ में आए हुए, अ, सिचुएशन को कहीं ना कहीं हटाना चाह रहे हैं। देखिए यहाँ पर दिख रहा है कि प्लानिंग आपके पार्टनर की बहुत जबरदस्त रही है, बहुत कुछ आपके पार्टनर ने किया है, तो प्लानिंग बहुत रही है। देखिए जिसने आपके साथ में फ्रॉड किया है, जिसने, जिस पर्सन ने आपको चीट किया है, धोखा दिया है, उसकी लाइफ बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं उसका भी भरोसा कोई तोड़ेगा, उसके जीवन में भी कुछ ऐसे सिचुएशन आने वाली है जहां पर इनजस्टिस उसके साथ में होने वाला है, ये दिखाई दे रहा है। उसको कर्मों की सजा भुगतनी पड़ेगी डियर। क्लियर दिखाई दे रहा है कि कड़वा है पर सच है कि अब उस third party को अपने कर्मों को भुगतना पड़ेगा। ये third party अपने आप को बहुत ज्यादा शार्प माइंड समझती है, इसको लगता है कि ये बहुत चालाक है, जरूरत से ज्यादा चालाक है, ये जिस तरह से जैसे चाहे रिलेशनशिप को निभा सकती है। देखिए पार्टनर ने third party की बेइज्जती यहाँ पर बहुत कर दी है, पार्टनर ने third party को बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं, अ, बहुत गलत बोलना शुरू करा है, तो वो भी दिखाई दे रहा है कि third party और पार्टनर की लाइफ में टावर मोमेंट दिखाई दे रहा है। और डियर देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो दोनों ही कहीं ना कहीं एक तरह से बोला जाए तो दूर हो रहे हैं, दोनों ही कहीं ना कहीं डरे हुए हैं, ये चीज दिखाई दे रही है। देखो third party क्यों डरी हुई है, third party के, अ, ऊपर बहुत सारे ब्लॉकेजेस मैं देख रही हूँ। third party को वो कुछ चीजों का डर है, हो सकता है उसके फैमिली मेंबर्स जो हैं वो उस third party को परेशान कर रहे हैं, हो सकता है कि third party पर किसी तरह का प्रेशर है, तो ये third party अभी बहुत डरी हुई है, आप यूं समझ लीजिए। third party आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं टॉर्चर तो कर ही रही है। साथ साथ दिखाई दे रहा है कि third party के खिलाफ बहुत कुछ षड्यंत्र हो रहा है। third party को भी अब कहीं ना कहीं कुछ ऐसे सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है जिसके दौरान third party को धोखा खाना पड़ सकता है। तो धोखा तो third party के साथ में होने वाला है। बहुत जबरदस्त तरीके से ये third party का लाइफ जो है एंड हो रहा है। देखिए, अ, यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है कि third party ने आपके पार्टनर के साथ में कुछ चीजों को इस तरह से कहीं ना कहीं आपके खिलाफ इस्तेमाल किया है कुछ चीजों को लेकर। शायद हो सकता है कि third party ने बहुत कुछ बोला है आपके पार्टनर को, third party ने बहुत कुछ आपके पार्टनर से आ, ऐसी बातें बोली है, जैसे कहते हैं ना किसी को इन्फ्लुएंस में लेना या फिर उसके कान भरना। तो यहाँ पर third party जो जहर आपके पार्टनर के कान में घोल रही थी धीरे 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 धीरे, तो वो जहर घोलते घोलते शायद आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा नेगेटिव एनर्जी ने घेर लिया था। लेकिन आगे जाकर यही रिश्ता जिसमें third party एफर्ट्स लगाने में लगी थी, जिस रिलेशन में आपके पार्टनर एफर्ट्स लगा रहे थे, वो रिश्ता इतना पेनफुल सिचुएशन में बदल गया, इतना ज्यादा दर्दनाक हालात में बदल गया कि हालात पूरी तरह से ब्लॉकेजेस वाले खड़े हो चुके हैं। ना third party आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं यहाँ पर समझ पा रही है। डियर, ऐसा लग रहा है रिश्ते जो है ना वो ब्लॉकेजेस में जा रहे हैं, एक दूसरे की पोल खुल रही है, बहुत कुछ हो रहा है, किसी तरह का तमाशा यहाँ पर दिखाई दे रहा है, असलियत सामने आ रही है, धोखेबाजी निकल के आ रही है। और डियर आपके पार्टनर जो हैं वो आपसे इजहार करना चाहते हैं। अगर आपकी बात करी जाए तो डियर मैं कुछ कार्ड्स निकालूंगी कि आपको लेकर आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं, आपको लेकर आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं। तो डियर आपको लेकर आपके पार्टनर जो हैं बहुत ज्यादा लव फील कर रहे हैं, जो बहुत ज्यादा प्यार यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और डियर वो जानते हैं कि आप जो हो बहुत ज्यादा इंडिपेंडेंट हो, आप किसी पर डिपेंड नहीं हो, और ये इंसान आपकी तरफ अपना एक प्यार का कप लेकर आ रहा है। ठीक है, तो ये दिखाई दे रहा है वो करेंगे अपने प्यार का इजहार, आपकी तरफ कप लेके आ रहे हैं। जो प्यार को वो ठुकरा दिए थे, जो प्यार जो लव जो था वो कहीं ना कहीं खत्म हो गया था, उस प्यार को कहीं ना कहीं वापस से ये आपकी तरफ लेकर आना चाहते हैं। आपके रिश्ते में एक कमिटमेंट चाहते हैं, आपके रिश्ते में एक नई शुरुआत चाहते हैं, नए रिलेशन को कहीं ना कहीं बढ़ावा दे रहे हैं आपके पार्टनर। देखिए अगर बात करें अभी करेंटली आपके पार्टनर की कि आपके पार्टनर आपको लेकर क्या soch रहे हैं, आपको लेकर उनके क्या थॉट्स हैं, तो डियर यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, बहुत ज्यादा सैड है, कुछ चीजों को लेकर बहुत ज्यादा फीलिंग्स उनकी दिखाई दे रही है। और डियर अभी आपके पार्टनर कुछ चीजों को लेकर मिसिंग एनर्जी में है, बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान हो रहे हैं। वापस से वो किसी तरह से आपको मनाना चाहते हैं, आपकी तरफ कोई गिफ्ट लेके आना चाहते हैं, आपकी तरफ जुड़ना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। तो ऐसे एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर। ये मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर बहुत सारी चीजों पर फोकस कर रहे हैं। आपके पार्टनर को ये पता है कि आपके साथ में बात की जा सकती है, पर डियर शायद आपने उनको ब्लॉक किया है, आप उनसे बात नहीं करना चाहते, आप उनके साथ में कम्युनिकेशन नहीं करना चाहते, आप अब कोई रिस्क अपने लाइफ में नहीं लेना चाहते। अब यहाँ पर आप क्लियर तरीके से दिख रहा है कि अब आप कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते, किसी भी तरह का कोई रिलेशन आप नहीं चाहते हैं। और मुझे दिख रहा है कि आप महसूस करते हैं कि आपके पार्टनर ने ये रिलेशनशिप जो है वो कहीं ना कहीं खत्म कर दिया है। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जो है कुछ चीजों को लेकर बहुत ज्यादा रिस्क वाली एनर्जी में दिख रहे हैं, बहुत ज्यादा कुछ चीजों को लेकर सोच विचार में दिख रहे हैं आपके पार्टनर। ठीक है डियर, देखिए जिस third party की वजह से यहाँ पर बहुत सारी बर्बादी हुई है, जिस third party की वजह से बहुत सारा उतार चढ़ाव आया है, वहां पर दिख रहा है कि उस third party को और आपके पार्टनर को उनका घमंड भी टूटेगा और उस third party को कर्मा भी भुगतना पड़ेगा, है ना। तो कर्मा भी भुगतना पड़ेगा। देखिए ये कार्ड यहाँ पर ये बता रहा है कि आपके पार्टनर मिस कर रहे हैं, आपको लेकर रो रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं हालातों के आगे। और डियर आपका भी यही हाल है। अगर आपकी बात करी जाए तो डियर आप इस रिलेशनशिप को लेकर अब थक से चुके हो, आप चाहते हो कि सब कुछ सही हो जाए, आप चाहते हो सिचुएशन जो है हैंडल कर लो, बैलेंस हो जाए और दूसरे लोगों से कहीं ना कहीं आप अभी भी अपने पार्टनर के बारे में पूछते हो। तो ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है कि आप अभी भी अपने पार्टनर के बारे में पूछते हो। देखो यहाँ पर आपसे आपका हक छीना गया है और डियर जिन लोगों ने भी आपके जीवन में ब्लॉकेजेस लाए हैं, जिन लोगों ने भी आपसे आपका हक छीना है, अब उनको सजा मिलने वाली है। आपके पार्टनर आपसे बहुत कुछ कहना चाहते हैं, आपके पार्टनर आपसे बहुत सारी बातों को लेकर डिस्कस करना चाहते हैं, कुछ चीजों को लेकर वो आपसे बोलना चाहते हैं। डियर यहाँ पर अभी आपके पार्टनर जिस तरह से आपको मिस कर रहे हैं, जिन चीजों को लेकर वो फोकस कर रहे हैं, तो यहाँ पर दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी है। किसी तरह से आपको अ, कमिटमेंट देना चाहते हैं, किसी तरह से आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं और चेंज यहाँ पर दिख रहा है, बहुत बड़ा चेंज आने वाला है। अपने एक तरह से राज राज ही रखना चाहते हैं, ये राज जो है दुनिया के सामने ना आए, समाज के सामने ना आए, वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। देखो third party के साथ में इनका रिश्ता जो है बहुत ही अलग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी आपके पार्टनर का फैसला हो चुका है, सब कुछ छोड़कर आपके पास आना है, सब कुछ कहीं ना कहीं हटाना चाहते हैं आपके पार्टनर।
आपके पार्टनर की जो भी कहानी है, जो भी असलियत है, वो सब सच, सब जो है वो सामने आ रहा है और आपके पार्टनर को पछतावा बहुत हो रहा है, बहुत ज्यादा पछता रहे हैं आपके पार्टनर, बहुत ज्यादा चर्चा भी हो रही है, जाल में फंसकर बैठे हुए हैं आपके पार्टनर। देखो यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि third party की वजह से बहुत कुछ बर्बाद हुआ है। बहुत हो सकता है कि किसी तरह का लीगल केस, किसी तरह की कोई, अ, प्लानिंग हुई है इन दोनों के बीच में, लेकिन डियर ये दिख रहा है कि third party से अभी आपके पार्टनर कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस में आ गए हैं, बहुत ज्यादा बर्डन ले रहे हैं, बहुत ज्यादा उनको है ना हेडेक हो रहा है, जगल भी कर रहे हैं चीजों को लेकर, कुछ चीजें सही नहीं हो पा रही है, उस चीज की तरफ फोकस करते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर। ओके डियर, तो यहाँ पर third party और आपके पार्टनर के बीच में जो हालात है वो तो ठीक है, लेकिन आपके पार्टनर की जिंदगी में एक जबरदस्त बदलाव, चेंज और धोखा यहाँ पर नजर आ रहा है और जस्टिस यहाँ पर होगा। तो जो जस्टिस होने वाला है, जो धोखा नजर आ रहा है, बहुत कुछ बयां कर रहा है कि अब आपके पार्टनर की जिंदगी जो है, अब आपके पार्टनर की लाइफ जो है वो चेंज हो जाएगी। आपके पार्टनर आपको एक ऑफर देना चाहते हैं, आपके पार्टनर एक आपकी तरफ कहीं ना कहीं हाथ बढ़ाना चाहते हैं, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर निकल के आ रही है। ठीक है डियर, तो ये है third party और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप कैसा चल रहा है और आप क्या फील कर रहे हो। तो आपकी मैं अगर बात करूं तो डियर, आप अपने पार्टनर के साथ में अपना एक soul connection, divine connection feel करते हो, आप उनके बारे में 24 घंटे सोचते हो और ऐसी एक एनर्जी यहाँ पर निकल रही है जहां पर आप उनके साथ में एक ट्विन फ्लेम और एक सोलमेट कनेक्शन फील करते हो। आप बहुत पॉजिटिव हो और चीजों को हैंडल कर रहे हो, बहुत पॉजिटिविटी के साथ में चीजों को हैंडल करते हुए दिख रहे हो। आप में से कुछ लोगों के अंदर बहुत गजब की स्ट्रेंथ एंड पावर है। आप अपने आप में कहीं ना कहीं कुछ चीजों को लेकर बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो, बहुत ज्यादा हेडेक हो रहा है, बहुत ज्यादा ऐसी सिचुएशन दिखाई दे रही है कि आपने जो हालात देखे अब उस हालातों के पीछे चीजों को आप अब सही करना चाहते हो, उनके पीछे भागना नहीं चाहते हो। अगर वो चीजें आपसे दूर जा रही है तो आप यहाँ पर आए हुए ब्लॉकेजेस को कहीं ना कहीं हटाना नहीं चाहते हो। आप चाहते हो कि जैसा हो रहा है होने दो, जो होगा वो सही होगा और जो होगा वो भी बहुत अच्छा होगा। तो ऐसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब आपके, अ, लाइफ में कोई है जो आपका एक्स हो सकता है, क्रश हो सकता है, जो आपकी जिंदगी में वापस आना चाहता है। एक टावर मोमेंट ने पूरी लाइफ खराब कर दी, एक टावर मोमेंट ने पूरी जिंदगी खराब कर दी, ऐसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, डियर अभी आप में से कुछ लोग जो हैं स्टक हैं, आप में से कुछ लोगों को पता है कि ये पार्टनर जो है कभी सुधर नहीं सकता है, कभी ये इंसान जो है सही चीजों को समझ नहीं पाएगा, तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है। चलिए डियर, वीडियो अगर अच्छा लगा है, कुछ रेजोनेट करा है तो प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।